बालों की देख बाल के असान घहलू उपाए मेती के दानों को राद बाद के लिए भिगो दे और सुबह इसका पेस्ट बना कर बालों में लगाए और 30 मिनट बाद अपना सिर्ट धोले इससे बाल मुलायम और मजबूत होते हैं एक प्याज को छिल कर उसे पीस ले और उसका रस निकाल ले शैंपू से 30 मिनट पहले इस रस को अपने बालों की जड़ों में लगाए और 30 मिनट के बाद अपने बालों को धोले प्याज के रस में सलफर पाया जाता है जो ब्लेट साकूलेशन सही करने में मदद करता है ब्लेट साकूलेशन सही करने से बालों की जड़े मजबूत बनती हैं जिससे बालों का जढ़ना कम होता है हफते में एक बाद चाय की पत्ति के पानी से बाल दोने से बाल लंबे घने और चमकदार होते हैं दही में थोड़ा सा शहद मिलाकर बालों में लगाने से बाल लंबे और चमकदार होते हैं बालों को मजबूत बनाने के लिए नारियल तेल सबसे कारगार नुस्का है नारियल तेल एंटियोक्सिडेंट से भरपूर होता है ये बालों को मजबूत बनाने के साथ ही बालों को पोशन भी देता है इसके लिए रात को बालों में नारियल के तेल की मालिश करके सुबह शैंपू करके बालों को धोले कड़े पत्ते को पीज कर इसे बालों की जड़ में लगाने से बाल लंबे काले और मजबूत होते हैं बालों में दही लगाने से रूसी खतम होती है और ये बालों को हाइडेशन भी देता है साथ ये बालों को मुलायम और चमकदार भी बनाता है नारियल के तेल में विटामीन E कैप्सुल मिलाकर बालों में लगाने से बाल मजबूत और सिल्की बनते हैं रीठा आंवला और शिकाकाई के पौडर को समान मातरा में मिलाकर पानी डाले और उसका पेस्ट बना ले और रात भर के लिए ऐसे ही रहने दे सुबह इस पेस्ट को अपनी बालों में लगाकर एक घंटे बाद साधे पानी से बालों को धोले बालों की सभी समस्याओं के लिए ये एक असरदार उपाय है हफते में एक बार चावल के पानी से बाल धोने से बाल लंबे घले और चमकदार बनते हैं इसके लिए आदा कडोरी चावल को रात को पानी में भिगो दे और सुबह पानी छान कर बालो को धो ले एक कब पानी में एक चमच मेथी दानों का पौड़ा मिला कर इतना उबाले कि पानी आधा रह जाए और ठंदा करके पूरे बालो और स्कैलप पर स्प्रे करे नार्यक का तेल, अरेंडी का तेल और प्याज के रस को समान मातरा में मिला कर बालों में लगा ले और तीस मिनट बार शैंपू कर ले बालों का जढ़ना बंद हो जाएगा और नए बाल भी उगने शुरू हो जाएगे तो फ्रेंड्स अगर आप भी अपने बालों को लंबा काला सिल्की और चमकदार बनाना चाहते हैं तो इन टिप्स को ज़रूर ट्राइ कीजिए और फ्रेंड्स अगर आपको जांकारी पसंद आए तो वीडियो को लाइक और शेयर करना और चैनल को सब्सक्राइब करना बिकुल न भूले और फ्रेंड्स वीडियो को लास्त तक देखने के लिए आपका दिल से शुक्रिया